Hello friends, government job requirement YouTube channel पर आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे BSF tradesman भर्ती 2022 का 2788 पोस्ट का आखिरकार रिजल्ट कब तक आएगा, अभी तक रिजल्ट क्यों नहीं आया। सभी यूट्यूबर बता रहे थे यानी 15 जनवरी, फिर 31 जनवरी, 15 फरवरी। मैंने भी आपको एक डेट बताई थी 31 जनवरी, यानी रिजल्ट नहीं आया अभी तक। एग्जाम लगे 2.5 मंथ हो गया, कोई आंसर की नहीं है, कोई रिजल्ट नहीं है, कोई अपडेट नहीं है रिजल्ट को लेकर। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिरकार BSF tradesman का रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है 2788 पोस्ट का। यानी कि बात करें यानी 2651 पोस्ट है जो आपकी मेल की, 127 पोस्ट है आपकी फीमेल की। इसका फाइनल रिजल्ट कब तक जारी होगा? तो यानी ये कह सकते हैं बीएसएफ रिक्वायरमेंट अभी तक एक्टिव तो है, क्योंकि BSF tradesman की 2 वैकेंसियां निकाल चुका है, टेक्नीशियन और ट्रेडमैन की, और सी ग्रुप में अलग अलग वैकेंसियां BSF tradesman द्वारा निकाली जा रही है। और यानी कि हेड कांस्टेबल का जो एग्ज़ाम शेड्यूल है वो भी जारी कर दिया गया है, और यानी कि रेडियो ऑपरेटर, रेडियो मैकेनिक का भी शेड्यूल जारी हो रहा है और उनका भी फिजिकल डेट आ गई है। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे यानी BSF tradesman का रिजल्ट कब आएगा। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कंप्लीट तरीके से। किसी भी यूट्यूबर ने बताई थी, किसी की सच नहीं हुई थी कभी, तो ये भी बता चुके हैं, रिकॉर्डिंग भी सुना चुके हैं यूट्यूबर वाले कि देखिए ये तो है सभी फेक लो जी, जो आईजी डीआईजी से बात करते हैं कि रिजल्ट कब आएगा, यानी जो BSF tradesman चाहेगा तब ही रिजल्ट आएगा, रिक्रूटमेंट चाहेगा। यानी यूट्यूबर जो बता रहे हैं उसके कहने से कोई रिजल्ट नहीं आएगा। सभी को इंतजार है BSF tradesman भर्ती का, 4-5 लाख स्टूडेंट है सभी को, लेकिन यूट्यूबर के कहने से कभी रिजल्ट नहीं आएगा। रिजल्ट आएगा जल्दी ही, यानी आपको यानी 10 से 15 दिन के अंदर अंदर यानी देखने को मिल जाएगा, इससे पहले भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन आपको ये फाइनल है कि 10 से 15 दिन के अंदर रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। लेकिन ये जो यूट्यूबर बता रहे हैं आईजी डीआईजी, इससे कुछ ही नहीं होगा, बताने से आपको भ्रमित कर सकते हैं, आपको अलग वैकेंसी का रिजल्ट दिखा सकते हैं, लेकिन BSF tradesman का जब रिजल्ट रिक्रूटमेंट जारी करेगा तब ही रिजल्ट आएगा आपके सामने। और यानी अब चांस बन रहे हैं कि आपका फाइनल रिजल्ट है वो जल्द ही डिक्लेयर किया जाएगा, क्योंकि BSF रिक्रूटमेंट एक्टिव है। ऐसा नहीं है कि भाई BSF tradesman को लेकर कोई भी अपडेट नहीं दे रहा है तो यानी एक्टिव नहीं है, डिपार्टमेंट एक्टिव है, हर वैकेंसी करवा रहा है, लेकिन रिजल्ट रोक रखा है। इसके पीछे भी उसका कोई रीजन हो सकता है, या तो ये रिजल्ट बनाने में थोड़ा सा लेट हो रहा है क्योंकि अलग अलग स्टेट वाइज वैकेंसियों का रिजल्ट बनाना होता है और अलग अलग कैटेगरी वाइज रिजल्ट बनाना होता है, तो यानी बहुत लंबा प्रोसेस होता है मेल और फीमेल का रिजल्ट बनाना, तो यानी इस वजह से टाइम लग सकता है। लेकिन यानी आपको फाइनल रिजल्ट 10 से 15 दिन के अंदर देखने को मिलेगा। चलिए फ्रेंड्स, यानी रिजल्ट को लेकर आप सभी को इंतजार है, हमें भी पता है, लेकिन आप भ्रमित बिल्कुल भी मत हुई किसी के बहकावे में आकर। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद और thank you. और जो ये बीएसएफ रिक्रूटमेंट की जो नई वैकेंसी है उसका फॉर्म जरूर अप्लाई करना। चलिए फ्रेंड्स, धन्यवाद।